सबसे पहले मैं यूक्रेन के President Zelenskyy को सैल्यूट करना चाहूँगा, क्योंकि इन्होंने एक गज़ब की लीडरशिप दिखाई है। और ये आप लोग जो स्क्रीन पर फ़ोटो देख पा रहे हो, ये ज़ेलेंस्की की है, जो कि अपने प्रेसिडेंट हाउस को छोड़कर अपनी आर्मी की ड्रेस पहनकर यूक्रेन की फ़ौज का कॉन्फिडेंट बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और यही नहीं, ज़ेलेंस्की ने अपने सिविलियन लोगों से यानी कि आम आदमियों से भी ये कहा है कि अगर आप लड़ सकते हो तो आप रूस के सैनिकों से लड़िए, भले ही आपको डंडे से लड़ना हो, पत्थर फेंक के लड़ना हो, या फिर आपको हथियार ही क्यों ना उठाना हो। और मैं आपको बता दूँ, काफ़ी सारे हथियार यूक्रेन की आर्मी अपने सिविलियंस को डिस्ट्रीब्यूट कर भी रही है। सो अगर बात करें कि इस वक्त के हालात रूस और यूक्रेन के क्या हैं, तो दोनों ही तरफ से काफ़ी भारी नुकसान देखने को मिल रहा है। आप लोगों को मैं बता दूं, रूस के ऑलमोस्ट यूक्रेन ने अब तक छः से भी ज़्यादा फाइटर जेट्स को डिस्ट्रॉय करने का दावा किया है। और यही नहीं, यूक्रेन का दावा है कि हमने रूस के 10 से भी ज़्यादा टैंकों को तबाह कर दिया है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें यूक्रेन की कि यूक्रेन को कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है, तो यूक्रेन का जो नुकसान है वो रूस से कई गुना ज़्यादा हुआ है। यूक्रेन की काफ़ी सारी बिल्डिंगें तबाह हो चुकी हैं, इनके सिविलियंस के ऊपर भी रूस की तरफ से गोलियां चलाई गई है, ऐसा यूक्रेन का कहना है। और ये सब यहीं पर नहीं रुकता, यूक्रेन ने ऑफिशियली माना है कि हमारे 180 से ज़्यादा सैनिक, हमारे वॉर हीरोज़ अब तक शहीद हो चुके हैं रूस की सेना को रोकने के लिए। और दरअसल यहाँ पर यूक्रेन के लिए एक सबसे बुरी खबर ये है कि यूक्रेन की ऑलमोस्ट 80% एयरफोर्स जो कि रशिया ने तबाह कर दिया है। जी हाँ, ऑलमोस्ट 80% एयरफोर्स इस वक्त यूक्रेन की या तो तबाह हो चुकी है या फिर उनके जो एयर बेसेस हैं उनको तबाह कर दिया गया है ताकि कोई भी यूक्रेनियन फाइटर जेट उड़ान ना भर सके। अगर देखा जाए तो यूक्रेन की फोर्सेस, यूक्रेन के आर्मी इस वक्त रशियन ट्रूप्स को रोकने की हर एक कोशिश कर रही है। यहाँ पर देखने वाली बात यह होगी कि क्या यूक्रेन रूस को अपने ऊपर इन्विजन करने से रोक पाएगा। वेल, रूस की जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उन्होंने भी यूक्रेन के अंदर काफ़ी भयंकर तबाही मचाई है। बिल्डिंग की बिल्डिंग खड़ी हुई थी, उनको तहस महस करके रख दिया है। उनमें सैकड़ों लोगों की मौत भी हुई है। स्पेशली इस वक्त जो टारगेट किया जा रहा है वो सरकारी बिल्डिंगों को टारगेट किया जा रहा है रूस की तरफ से। इस वक्त अगर देखा जाए तो यूक्रेन की सड़कों पर चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ लाशें ही दिखाई दे रही हैं। कहीं पर सिविलियंस की मौत हो रही है तो कहीं पर सोल्जर्स की मौत हो रही है। अब रूस और यूक्रेन के इस युद्ध के दौरान भारत भी घिरता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अमेरिका इस वक्त ये चाहता है कि भारत रूस की कड़ी आलोचना करे ताकि रूस के ऊपर दुनिया भर से दबाव बनाया जा सके। अभी इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अगर क्वाड कंट्रीज़ में देखा जाए तो तीनों कंट्रीज़ जैसे कि अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, तीनों कंट्रीज़ ने इस वक्त सैंक्शंस लगाए हुए हैं रूस के ऊपर। मगर चौथा कंट्री भारत जिसने अभी तक रूस के खिलाफ कोई भी बड़ा स्टैंड नहीं लिया है।
इंडिया यहाँ पर रूस और यूक्रेन के इस युद्ध के दौरान सिर्फ न्यूट्रल रहना चाहता है।
इस वक्त दुनिया भर से भारत के ऊपर ये भी दबाव है कि प्रधानमंत्री मोदी जी पुतिन से बात कर कर इस युद्ध को रुकवाएं। अब यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने पुतिन से फ़ोन पर बात भी की है, तो उस बात के दौरान मोदी जी ने साफ क्लियर तौर पर पुतिन को ये कहा है कि देखिए काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंस हो रहा है यूक्रेन के अंदर, आप इस वॉयलेंस को रोकिए और डिप्लोमेटिक तौर पर बात करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर भारत का एक साफ स्टैंड है कि रूस वॉयलेंस को रोके, मगर देखा जाए तो अमेरिका इसके बावजूद भी इंडिया से खुश नहीं है। अमेरिका का कहना अभी भी ये है कि आप लोग कड़ी आलोचना रूस की नहीं कर रहे हैं। अब देखिए अमेरिका के लिए ये कहना काफ़ी आसान है क्योंकि अमेरिका का दुश्मन नंबर वन है रूस, लेकिन इंडिया ऐसा नहीं कर सकता है। इंडिया का एक सबसे करीबी दोस्तों में से एक दोस्त रूस भी है, और यही नहीं बल्कि इंडियन आर्मी के अंदर सत्तर फीसदी जो हथियार हैं वो रूसी ओरिजिन के हैं, तो हम लोग रूस की आलोचना करना बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे अगर आप लोगों की कोई और राय है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके शेयर कर सकते हैं। और अगर आप लोग वर्ल्ड अफेयर और इंटरनेशनल अफेयर से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाना।